चुनाव जीतने के लिए प्रत्याशी सब कुछ दांव पर लगा देते हैं। कई तो लाखों रुपए कर्ज लेकर चुनाव लड़ते हैं। Madhya Pradesh से कई ऐसे मामले सामने आए हैं जो आपको हैरान कर देंगे। ग्राम पंचायत के चुनाव में जीत पाने के लिए कुछ प्रत्याशियों ने साहूकारों से 10 से 15 प्रतिशत सालाना ब्याज दर पर कर्ज लिया। अपने पास से भी राशि खर्च की। कर्जदार तो बन गए, लेकिन चुनाव नहीं जीत पाए। कर्ज का बोझ ऊपर से मिली पराजय ने प्रत्याशियों को डिप्रेशन में डाल दिया। हारे हुए प्रत्याशियों में कुछ तो ऐसे हैं जो शराब के नशे में डूब गए हैं, हताशा और निराशा की बातें कर रहे हैं, कुछ तो जान देने की बात कह रहे हैं। भोपाल और आसपास के जिलों से यहाँ के मनोचिकित्सकों के पास पहुँच रहे हैं। एक चिकित्सक के पास हर दिन एक या दो मामला आ रहा है। चिकित्सक उन्हें यही समझा रहे हैं कि जीत हार सभी की जिंदगी में आती है, इस तरह से तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है। मनोचिकित्सकों ने बताया कि भोपाल ही नहीं पूरे प्रदेश में इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। रीवा का भी एक मामला भोपाल के मनोचिकित्सक के पास आया है। मनोचिकित्सकों ने बताया कि प्रत्याशी के चुनाव हारने के बाद उनके रिश्तेदार भी डिप्रेशन के शिकार हो गए। इनका इलाज नहीं किया गया तो एक्यूट साइकोसिस यानी वहम की बीमारी का शिकार हो जाएंगे। मनोचिकित्सकों ने कहा कि चुनाव तो हमेशा होते रहते हैं, लेकिन अब लोग इसे प्रतिष्ठा से जोड़ रहे हैं। ऐसे में हारने के बाद कई लोग तो यह कह रहे हैं कि उनकी दुनिया ही खत्म हो गई। बैरसिया के पास एक गांव के सरपंच पद के प्रत्याशी ने चुनाव खर्च के लिए 12 लाख रुपए का लोन 10 प्रतिशत सालाना ब्याज दर पर लिया, लेकिन चुनाव हार गए। इसके बाद वह बहुत ज़्यादा अवसाद में आ गया। उसने स्वजन और रिश्तेदारों से कहा कि उसकी दुनिया खत्म हो गई। वह दिन रात शराब के नशे में डूबा रहता है। हमारे साथ जब भी बुरा होता है तो मन इसे स्वीकार नहीं करता। चुनाव लड़ने वाला आभासी दुनिया में रहता है। वह यह मान लेता है कि हर हाल में जीत जाएगा। ऐसे में हारने के बाद उसे गहरा दुख लगता है। ऐसी स्थिति में घर वालों को संबल देना चाहिए। हार जीत जीवन का हिस्सा होता है, उसे प्रतिष्ठा से नहीं जोड़ना चाहिए।